नमस्कार दोस्तों, Competition Community के इस Online प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है। मैं हूं अरुण सिंह और आप मेरे साथ भारतीय संविधान एवं राज्य व्यवस्था से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण टॉपिक्स पर चर्चा कर रहे हैं। तो आज की चर्चा हम प्रारंभ करते हैं भारत के राष्ट्रपति पर महाभियोग। राष्ट्रपति पर महाभियोग, राष्ट्रपति पर महाभियोग। अब सबसे पहली बात आएगी कि ये महाभियोग है क्या। तो महाभियोग क्या है? महाभियोग एक संसदीय प्रक्रिया है, संसदीय प्रक्रिया है जिसके माध्यम से राष्ट्रपति को, राष्ट्रपति को उसके पद से हटाया जाता है, हटाया जाता है। तो महाभियोग क्या है? महाभियोग एक संसदीय प्रक्रिया है जिसके माध्यम से राष्ट्रपति को हटाया जाता है। अब देखिए यह बात कहाँ लिखी गई है। जैसे ही महाभियोग की बात आती है आपके दिमाग में कौन सा आर्टिकल आता है? वह आर्टिकल है आर्टिकल 61। पर मैं आपको बताऊं, भारत के राष्ट्रपति को महाभियोग की प्रक्रिया के माध्यम से हटाया जाता है, यह महाभियोग से हटाया जाएगा। यह आर्टिकल 61 में नहीं लिखा गया है। ये किस आर्टिकल में लिखा गया है? यह बात लिखी गई है भारतीय संविधान के आर्टिकल 56 पर कि राष्ट्रपति पर क्या लाया जाएगा? महाभियोग लगाया जाएगा, या उनको हटाने के लिए एक प्रक्रिया का पालन किया जाएगा, महा, जिसको क्या बोलते हैं, महाभियोग। और इस प्रक्रिया का वर्णन कहाँ किया गया है? आर्टिकल 61 में। इस आर्टिकल ये कहता है कि महाभियोग से हटाया जाएगा, और इस महाभियोग की प्रक्रिया कहाँ बताई गई है? तो महाभियोग की प्रक्रिया क्या होगी वह बताई गई है आर्टिकल 61 में। तो आप याद रखेंगे आर्टिकल 56 और आर्टिकल 61। महाभियोग क्या है? संसदीय एक प्रक्रिया है जिसके माध्यम से राष्ट्रपति को हटाया जाता है। एक प्रश्न और बनता है कि क्या यह किसी प्रकार की विधायी प्रक्रिया है? तो यह एक विधायी प्रक्रिया नहीं है। यह कौन सी प्रक्रिया है? यह एक अर्धन्यायिक प्रक्रिया है। अर्धन्यायिक क्वासी जुडिशरी सिस्टम है। ये एक कौन से सिस्टम है? अर्धन्यायिक प्रक्रिया का पार्ट है। यानी कि इस प्रक्रिया के समय संसद स्वयं क्या बन जाता है? एक न्यायालय के रूप में कार्य करता है। कब? महाअभियोग की प्रक्रिया के दौरान। तो इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं? अर्धन्यायिक प्रक्रिया। राष्ट्रपति को हटाने की एक संसदीय प्रक्रिया है।
आर्टिकल 61 में इस प्रक्रिया को बताया गया है और महाअभियोग के बारे में कहा गया है कि राष्ट्रपति को महाअभियोग से हटाया जाएगा। यह बात लिखी गई है आर्टिकल 56 में। इन बातों का आप ध्यान रखेंगे। अब आगे हम देखते हैं आर्टिकल 61 के अकॉर्डिंग क्या कहा गया है कि किस प्रकार से राष्ट्रपति को हटाया जाएगा। तो देखिए, सबसे पहली बात यह है कि इस प्रस्ताव को कि राष्ट्रपति को हटाना है हमें, ये कहाँ लाया जा सकता है? दोनों सदनों में कहीं भी पहले लाया जा सकता है। पहले इसको लोकसभा में भी लाया जा सकता है और राज्यसभा में कहीं भी पहले इसको लाया जाएगा, लाया जा सकता है। कैसे लाया जाएगा? उस सदन के एक बटा चार सदस्य क्या होने चाहिए, का समर्थन प्राप्त होना चाहिए। प्रक्रिया प्रारंभ करने के लिए ही जिस भी सदन में लाया जा रहा है उस सदन के एक बटा चार सदस्य सहमत होने चाहिए। तीसरी बात, यह बात कि हम यह प्रक्रिया प्रारंभ कर रहे हैं, राष्ट्रपति को चौदह दिन पूर्व, चौदह दिन पूर्व आप क्या देंगे, सूचना देंगे कि इस प्रकार की प्रक्रिया प्रारंभ हो रही है। देखिए, दोनों में से किसी भी सदन में प्रक्रिया प्रारंभ की जा सकती है। जिस भी सदन में लाया जाएगा, लोकसभा में लाया जाएगा तो लोकसभा के एक बटा चार सदस्य, राज्यसभा में लाया जाएगा तो राज्यसभा के एक बटा चार सदस्य, या लिखित रूप में देंगे कि हम इस प्रक्रिया को, राष्ट्रपति को हटाने के लिए प्रक्रिया प्रारंभ करना चाहते हैं, और प्रक्रिया प्रारंभ करने के चौदह दिन पूर्व राष्ट्रपति को इस बारे में सूचित किया जाएगा। अब यह प्रक्रिया प्रारंभ होगी। इस संबंध में आपसे एक प्रश्न करता हूं, उसका जवाब कमेंट बॉक्स में आप देंगे और इस चर्चा को हम आगे बढ़ाते हैं। देखिए, प्रश्न यह है कि जो राष्ट्रपति पर महाअभियोग लग रहा है उसको किस प्रकार से दोनों सदनों से पास कराया जाएगा। दोनों सदनों के कुल सदस्यों के बहुमत से, कुल सदस्यों के बहुमत से, कुल सदस्यों के बहुमत से ऐसा किया जाएगा, या कुल सदस्यों के, कुल सदस्यों के दो तिहाई बहुमत से ऐसा किया जाएगा, या फिर, या फिर उपस्थित सदस्यों के, उपस्थित एवं मतदान करने वालों के दो तिहाई बहुमत से, या फिर उपस्थित और मतदान करने वालों का प्रेजेंट एंड वोट का दो तिहाई और कुल का 50% बहुमत।
इसको पास कराने के लिए इनमें से किस बहुमत की जरूरत होती है? राष्ट्रपति पर महाभियोग लगा हुआ है। आप आंसर देंगे इसका। देखिए, इस बात को अच्छे से याद रखिएगा कि राष्ट्रपति के निर्वाचन के समय या राष्ट्रपति के महाभियोग की प्रक्रिया के दौरान कुल सदस्यों के दो तिहाई बहुमत से पास कराना पड़ता है महाभियोग की प्रक्रिया को। हम देखते हैं कि ज़्यादातर में क्या होता है, उपस्थित और मतदान वालों का दो तिहाई और कुल का पचास प्रतिशत बहुमत जो होता है, वहां से ज़्यादातर विधेयक पास होते हैं जो भी संविधान संशोधन से संबंधित होते हैं। पर राष्ट्रपति के केस में ऐसा नहीं है, ये ऐसा नहीं होगा। यहाँ क्या होगा, कुल सदस्यों के दो तिहाई बहुमत। जो भी लोकसभा है, अगर लोकसभा में पहले प्रस्ताव आया है तो लोकसभा के कुल सदस्य संख्या के दो तिहाई बहुमत से वहां पर क्या होगा, पास होगा और उसके बाद दूसरे सदन में जाएगा। दूसरे सदन में जाएगा, दूसरा सदन क्या करेगा, उसकी जांच करेगा। तो पहला सदन आरोप सदन होता है कि जिस सदन ने आरोप लगाया, आरोप सदन अपने दो तिहाई बहुमत से उसको पास करेगा। दूसरा सदन जांच करेगा, राष्ट्रपति को बोलने का मौका देगा। यहां पर एक खास बात और है कि राष्ट्रपति पर जो आरोप लगता है वो अपना पक्ष रख सकता है या कोई अपना वकील भेज सकता है। तो जो भारत के महान्यायवादी होते हैं, ठीक, महान्यायवादी, उनको क्या कर सकते हैं, राष्ट्रपति भेज सकते हैं अपनी बात रखने के लिए संसद में। और अगर राज्यसभा भी राज्यसभा भी अपने दो तिहाई बहुमत से इसको पास कर देती है, कुल सदस्य संख्या के दो तिहाई बहुमत से, तो राष्ट्रपति पर महाभियोग लागू हो चुका है, पास हो चुका है और उसको अपने पद को छोड़ना पड़ेगा। तो ये हुई राष्ट्रपति के महाभियोग की प्रक्रिया। अब आगे देखते हैं राष्ट्रपति का स्वविवेकी शक्ति। स्वविवेकी शक्ति, शक्तियां लिख लीजिए। देखिए, मैं उन्हीं टॉपिक्स पे चर्चा कर रहा हूं आपसे जो इंपॉर्टेंट हैं और जहां पर एग्जामिनर आपसे गलतियां कराने का प्रयास करता है। स्वविवेकी शक्ति के संबंध में भी एक प्रश्न हम करते हैं। प्रश्न है कि भारत के राष्ट्रपति की स्वविवेकी शक्ति का संविधान में उल्लेख, भारत के राष्ट्रपति को स्वविवेकी शक्ति नहीं है, स्वविवेकी शक्ति शक्ति नहीं है। आप इसका जवाब देंगे। सेकंड ऑप्शन है भारत के राष्ट्रपति को स्वविवेकी शक्ति नहीं है कि इसका संविधान में उल्लेख नहीं है।
उल्लेख नहीं है। तीसरा ऑप्शन देखेंगे आप कि संविधान में उल्लेख है, संविधान में उल्लेख है, या फिर आप कहेंगे जनप्रतिनिधि अधिनियम में इसका उल्लेख है, जनप्रतिनिधि अधिनियम में इसका उल्लेख है। ठीक, आप इसका जवाब कमेंट बॉक्स में देंगे कि भारत के राष्ट्रपति की स्वविवेकी शक्तियों के बारे में, या स्वविवेकी शक्तियां हैं ही नहीं भारत के राष्ट्रपति के पास, संविधान में इसका उल्लेख नहीं है, संविधान में उल्लेख है कि जनप्रतिनिधि अधिनियम में इसका उल्लेख है। अब बात को आप ध्यान रखेंगे कि इस बात का उल्लेख संविधान में नहीं किया गया है कि भारत के राष्ट्रपति अपनी स्वविवेकी शक्तियों का कौन-कौन से उनके पास स्वविवेकी शक्तियां होंगी। देखिए आर्टिकल 53 ये बोलता है कि भारत के राष्ट्रपति जो होंगे वह स्वयं अपने स्वयं या अपने अधीनस्थ अधिकारियों के माध्यम से संघ की सभी कार्यपालिका शक्तियों का क्या करेंगे, कार्य करेंगे। संघ की सभी कार्यपालिक शक्ति इसमें निहित होंगी, राष्ट्रपति में निहित होंगी, और वह इनका प्रयोग स्वयं या अपने अधीनस्थ अधिकारियों के माध्यम से करेगा। बट उसके स्वयं के द्वारा कौन-कौन सी शक्तियां होंगी इसका संविधान में कहीं उल्लेख नहीं किया गया है, जबकि उसके पास स्वविवेकी शक्तियां होती हैं, लेकिन इसका संविधान में कहीं उल्लेख नहीं किया गया है। ठीक है, तो अब इस प्रश्न का जवाब आपको मिल चुका है। अब आगे बढ़ते हैं। देखिए आगे क्या है, आज का हमारा तीसरा पॉइंट कि राष्ट्रपति को विधेयकों के संबंध में कौन-कौन सी शक्तियां प्राप्त हैं, और वह विधायकों के संबंध में। जैसे देखिए कोई भी विधेयक है, विधेयक क्या होगा, वो संसद से पास होगा, और संसद से पास होने के बाद संसद, देखिए एक प्रश्न यहां भी बनता है कि भारत का राष्ट्रपति संसद का अंग है, क्या उसका उल्लेख भारतीय संविधान में किया गया है या नहीं किया गया है? तो इस बात को याद रखिएगा, जब भी बात आएगी क्या भारत के संविधान में यह कहा गया है कि संसद के अंतर्गत राष्ट्रपति आएगा, तो याद रखिएगा भारतीय संविधान का अनुच्छेद 79 ये बोलता है कि जो संसद होगी वो राष्ट्रपति, प्रेसिडेंट, लोकसभा और राज्यसभा से मिलके बनेगी। ठीक, तो आर्टिकल 79 में ये कहा गया है कि राष्ट्रपति संसद का अंग होता है, उसका सदस्य नहीं होता लेकिन उसका अंग होता है। तो देखिए हम यहां ये कहते हैं कोई विधेयक लोकसभा और राज्यसभा से पास हुआ और वह राष्ट्रपति के हस्ताक्षर के बाद ही, राष्ट्रपति के साइन के बाद क्या बन जाता है, एक्ट बन जाता है, अधिनियम बन जाता है। ठीक, कानून बन जाएगा। लोकसभा राज्यसभा ने पास किया है और राष्ट्रपति ने उस पर हस्ताक्षर किया है। तो किसी भी प्रकार का जो सामान्य विधेयक होता है उस पर राष्ट्रपति क्या कर सकता है? राष्ट्रपति उस पर सबसे पहले तो हस्ताक्षर कर सकता है, पहला काम है जो हस्ताक्षर कर दे, या फिर राष्ट्रपति उसको पुनर्विचार के लिए, पुनर्विचार के लिए कितनी बार? एक बार, एक बार फिर से भेज दे मंत्रिमंडल के पास कि आप इस पर एक बार पुनर्विचार कर लीजिए, एक बार पुनर्विचार के लिए भेज सकता है। और या फिर वह उसको ना ही मना करे और ना ही क्या दे, अपना अनुमति दे। ना ही मना कर रहा है, ना ही अनुमति दे रहा है, यानी साइन भी नहीं कर रहा है और उसको मना भी नहीं कर रहा है। तो इसे कहा जाता है कि राष्ट्रपति विधेयकों के संबंध में ऐसा कर सकता है। क्यों ऐसा कर सकता है? क्योंकि ये जो बात विधेयकों के संबंध में की गई है भारत के संविधान में आर्टिकल 111 में, आर्टिकल 111 में यह नहीं बताया गया है कि राष्ट्रपति कितने दिनों में हस्ताक्षर करेगा, इसलिए राष्ट्रपति ऐसा कर सकता है। और हम इन्हीं इसी को क्या कहते हैं, पॉकेट या जेबी वीटो बोलते हैं कि राष्ट्रपति ने क्या किया है, ना मना कर रहे हैं और ना ही अनुमति दे रहे हैं, तो ये क्या है, एक तरीके का पॉकेट वीटो है। ठीक, वीटो कर दिया उन्होंने। और जो पुनर्विचार के लिए होता है, इसे भी हम क्या कहते हैं कि राष्ट्रपति पुनर्विचार के लिए भेज रहे हैं, यानी कि निलंबनकारी वीटो का उपयोग कर रहे हैं, सस्पेंशन वीटो का प्रयोग कर रहे हैं, यानी पुनर्विचार के लिए भेज रहे हैं, और पॉकेट वीटो कर रहे हैं। ठीक, तो राष्ट्रपति ऐसा कर सकते हैं। एक और वीटो की बात राष्ट्रपति के संबंध में होती है, वो कौन सा है? वह वीटो है, देखिए दूसरे पेज में समझ लेते हैं। एक वीटो और है राष्ट्रपति के संबंध में कहा जाता है कि आत्यंतिक वीटो। राष्ट्रपति के पास एक आत्यंतिक या एब्सोल्यूट वीटो है, जिसमें वो क्या कर देते हैं, मना कर देते हैं। तो हम कहते हैं भारत के राष्ट्रपति ऐसा किसी विधेयक को मना नहीं करते सामान्य रूप से, परंतु यह आत्यंतिक वीटो का प्रयोग वो मंत्रिमंडल के मंत्रिमंडल के सलाह के आधार पर कर सकते हैं। जैसे ये कंडीशन कब पैदा होती है कि अगर मान लीजिए एक मंत्रिमंडल ने राष्ट्रपति के पास कोई विधेयक या कोई चीजें भेजी हैं, राष्ट्रपति के पास एक विधेयक भेजा है पास करने के लिए, उस पर साइन करने के लिए, और वह सरकार का कार्यकाल समाप्त हो जाता है और लोकसभा भंग हो जाती है, नई लोकसभा आती है और नया मंत्रिमंडल आता है और नया मंत्रिमंडल कहता है कि जो पुराने मंत्रिमंडल ने आपके पास हस्ताक्षर करने के लिए भेजा था उसको आप क्या कर दीजिए, मना कर दीजिए। तो आत्यंतिक वीटो का वहां पे राष्ट्रपति प्रयोग करते हैं। देखिए, पुनर्विचार के लिए भेजना वह स्वयं से भेज सकते हैं, उस पर अपना सहमति ना देना और ना ही मना करना वे स्वयं कर लेते हैं। परंतु जो आत्यंतिक वीटो है, किसी विधेयक को मना करना, ये मंत्रिमंडल की सलाह पर ही करते हैं। और इसी कंडीशन मैंने बताई कि अगर मंत्रिमंडल ही ऐसा कहता है उन्हें करने के लिए, तब वो ऐसा कर सकते हैं। ठीक है, तो हम ये देख रहे थे राष्ट्रपति के विधेयकों के संबंध में शक्तियां। अब देखिए, ये हुआ आत्यंतिक वीटो। क्या धन विधेयक के केस में एक प्रश्न आता है कि क्या धन विधेयक, क्या धन विधेयकों के में राष्ट्रपति पुनर्विचार के लिए भेज सकते हैं? आप प्रश्न का उत्तर देंगे कि क्या धन विधेयक जो है वो राष्ट्रपति पुनर्विचार या निलंबनकारी वीटो का प्रयोग कर सकते हैं? तो इस बात का ध्यान रखेंगे कि जो धन विधेयक होता है वो राष्ट्रपति की पूर्व अनुमति से ही लाया जाता है, लोकसभा में लाया जाता है और राष्ट्रपति की पूर्व अनुमति से लाया जाता है। इसलिए धन विधेयक को राष्ट्रपति पुनर्विचार के लिए नहीं भेज सकते हैं, इसको पुनर्विचार के लिए नहीं भेज सकते। और एक तरीके का विधेयक है आपके पास संविधान संशोधन विधेयक। संविधान संशोधन, क्या संविधान संशोधन विधेयक पर राष्ट्रपति पुनर्विचार के लिए भेज सकते हैं या उसको पॉकेट कर सकते हैं? तो संविधान संशोधन विधेयक में याद रखिए क्या राष्ट्रपति ना ही पुनर्विचार के लिए भेजेंगे, ना ही इसको पॉकेट करेंगे, ना उसमें अनुमति दें, ऐसा नहीं हो सकता। राष्ट्रपति पुनर्विचार के लिए नहीं भेजेंगे और ना ही इसको क्या करेंगे, पॉकेट करेंगे। संविधान संशोधन विधेयक में राष्ट्रपति क्या करेंगे, हस्ताक्षर करेंगे। ठीक, तो विधेयकों के संबंध में आप देख रहे हैं, विधेयकों के संबंध में मैं एक बार फिर से आपको चीजें बता दूं। देखिए, विधेयकों के संबंध में बात यह है कि राष्ट्रपति के पास कोई भी चीज विधेयक गया, राष्ट्रपति साइन करेंगे तभी क्या बनता है, वो अधिनियम बनता है, एक्ट बनता है। वो बिल में हस्ताक्षर कर सकते हैं, पुनर्विचार के लिए भेज सकते हैं या उसको पॉकेट कर सकते हैं, ये उनके पास अधिकार है। ठीक, अब धन विधेयक के मामले में, धन विधेयक के मामले में पुनर्विचार के लिए नहीं भेज सकते और संविधान संशोधन के मामले में ना ही पुनर्विचार के लिए भेज सकते हैं और ना ही पॉकेट कर सकते हैं। तो इन बातों का आप क्या करेंगे, ध्यान रखेंगे। अब विधेयकों के मामले में एक और शक्ति है जिसको हम राज्यपाल के माध्यम से देखते हैं। देखिए राष्ट्रपति हम देख रहे हैं, राज्यपाल से भी थोड़ा सा समझते हैं। जो भारत के राज्यों में राज्यपाल होते हैं तो भारत के संविधान में जो अनुच्छेद 200 है उसमें राज्यपाल के बारे में भी इसी प्रकार से बनाया है। राज्य के तहत अगर नियम के आधार पर कोई नियम बना है तो राज्यपाल के हस्ताक्षर से क्या बनेगा, वो अधिनियम बनेगा, एक्ट बनेगा। तो राज्यपाल के पास भी शक्ति है कि हस्ताक्षर कर दें या एक बार पुनर्, एक बार क्या कर सकते हैं वो, एक बार पुनर्विचार के लिए भेज सकते हैं और क्या कर सकते हैं, उसको पॉकेट कर सकते हैं। राज्यपाल के पास एक और शक्ति है कि वे किसी विधेयक को राष्ट्रपति के लिए आरक्षित कर सकते हैं। राष्ट्रपति के पास भी क्या कर सकते हैं, भेज सकते हैं। और यह कहा ही गया है कि अगर कोई राज्य की विधानसभा राज्य के उच्च न्यायालय की शक्तियों को कम करने का प्रयास करता है, उसके संबंध में कोई विधेयक लाता है, तो राज्यपाल ऐसे विधेयक को राष्ट्रपति के पास भेजेंगे ही भेजेंगे। जो अगर उच्चतम न्यायालय से संबंधित है, उच्च न्यायालय से संबंधित है, अगर कोई उसकी शक्तियां क्या हो रही हैं, उच्च न्यायालय की कम करने का प्रयास कर रहा है कोई राज्य का विधानसभा, तो ऐसे विधेयक को तो राष्ट्रपति को भेजेंगे ही राज्यपाल। अन्य विधेयकों को भी राष्ट्रपति के पास कौन भेज सकता है, राज्यपाल भेज सकते हैं आर्टिकल 200 के अकॉर्डिंग। अब देखिए आर्टिकल 201 के अकॉर्डिंग राष्ट्रपति इन विधेयकों के साथ क्या कर सकते हैं। देखिए राष्ट्रपति यहां पर हस्ताक्षर कर सकते हैं या फिर उसको पुनर्विचार के लिए भेज सकते हैं या उसको पॉकेट कर सकते हैं। खास बात इसमें यह है कि जो हमने ये कहा है, हमने हर बार कहा क्या, एक बार, ये यहां पर इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखने वाली बात है। जैसे मैं पीछे दिखाऊं आपको, पुनर्विचार के लिए राष्ट्रपति जो है किसी विधेयक को भेज सकते हैं। कितनी बार? एक बार भेज सकते हैं। ये किस मामले में है? केंद्र के मामले में। केंद्र ने कोई विधेयक भेजा है राष्ट्रपति को, तो राष्ट्रपति उसको एक बार पुनर्विचार के लिए भेज सकते हैं। पर राज्य के मामले में ऐसा नहीं होगा। अगर राज्यपाल ने, राज्यपाल ने राष्ट्रपति के पास, राज्यपाल ने राष्ट्रपति के पास कोई विधेयक भेजा है और उन्होंने उसे राज्य को फिर से पुनर्विचार के लिए भेजा और राज्य के विधानमंडल ने फिर से पास करके भेज दिया है, तो राज्यपाल, राष्ट्रपति फिर से उसको पुनर्विचार के लिए भेज सकते हैं। एक बार नहीं, ये प्रक्रिया कई बार हो सकती है।
यानी कि राज्य के विधायक विधेयकों में राष्ट्रपति चाहें तो उसे कितने बार भी पुनर्विचार के लिए भेज सकते हैं, जबकि केंद्र के मामलों में ये विधेयक केवल एक बार पुनर्विचार के लिए भेजा जाएगा राष्ट्रपति के माध्यम से, और राज्यपाल राष्ट्रपति के लिए किसी विधेयक को आरक्षित रख सकते हैं। तो ये हुई हमारी विधेयकों के संबंध में चर्चा। चलिए कुछ और पॉइंट समझते हैं। एक बात होती है, आप आज एक आर्टिकल याद रखेंगे, आर्टिकल 123, राष्ट्रपति की अध्यादेश जारी करने की शक्ति, कि इसके तहत बिना लोकसभा या राज्यसभा में कोई विधेयक पास हुए भी राष्ट्रपति के साइन से क्या बन जाता है, अधिनियम बन जाता है। और इस विधेयक की जो मैक्सिमम समय सीमा है वह छह माह है और संसद का सत्र अगर चले तो छह सप्ताह है। चलिए कुछ और पॉइंट समझने का प्रयास करते हैं। संविधान के अनुच्छेद 72, 72 में क्या है, राष्ट्रपति के क्षमादान की शक्ति के बारे में बताया गया है। राष्ट्रपति के क्षमादान की शक्ति को बताया गया है। तो एक प्रश्न बनता है, क्या राष्ट्रपति किसी के दंड को बढ़ा सकते हैं? तो ध्यान रखिएगा, राष्ट्रपति किसी की सजा को वृद्धि नहीं कर सकते, बढ़ा नहीं सकते हैं। ठीक, अब ये जो क्षमादान की शक्ति है उसमें कितने प्रकार के क्षमा बताए गए हैं, तो इन पॉइंट्स को आप नोट करेंगे, लिखेंगे, याद रखेंगे कि राष्ट्रपति को किस प्रकार से क्षमा दान की शक्ति है। तो राष्ट्रपति के पास क्षमा करने की शक्ति है, ठीक, जिसमें वो किसी की भी सजा को माफ कर देते हैं। अगर किसी को फांसी की सजा दी गई है और उस फांसी की सजा से उसको क्या कर देंगे, वो पूरी तरीके से मुक्त कर देंगे। किसी को अगर 10 वर्ष का कारावास हुआ है तो उसको सजा को क्या कर देंगे, पूर्ण रूप से माफ कर देंगे। तो वो पूरी तरीके से माफ करने की क्षमता रखते हैं क्षमादान की शक्ति के अंतर्गत। दूसरा, लघुकरण, यानी कि यहाँ पर सजा की प्रकृति को बदल दिया जाता है, नेचर को उसके बदल दिया जाता है। मृत्युदंड की सजा दी गई थी और मृत्युदंड को किसमें बदल दिया जाएगा, आजीवन कारावास में। यहाँ पर या कठोर दंड मिला हो तो उसे सामान्य दंड दिया जा सकता है। यहाँ पर प्रकृति बदलने की ताकत रखते हैं राष्ट्रपति किसी भी दंड की। थर्ड जो क्षमादान की शक्ति मिली है उन्हें, वो मिली है परिहार, यानी कि वो क्या कर सकते हैं, अवधि को कम कर सकते हैं। अगर किसी भी व्यक्ति को 10 साल की सजा मिली है तो वो उसको 5 साल में तब्दील कर सकते हैं, समय अवधि को कम कर सकते हैं परिहार के अंतर्गत। और विराम। विराम क्या है? अगर कोई सजा चल रही है, अगर किसी को 10 साल की सजा मिली थी और उसने अपने 6 साल की सजा पूर्ण कर ली है, तो अब उसको क्या कर लिया जाएगा? माफ़ कर लिया जाएगा। कब कर दिया गया? 6 साल के बाद उसको माफ़ कर दिया जा रहा है, उसकी सजा को अब वहीं पर विराम दिया जा रहा है। और फिफ्थ है आपका प्राविलंबन। प्राविलंबन के अंतर्गत अस्थायी रोक होती है। अस्थायी रोक यानी कि किसी ने अगर किसी को मृत्युदंड मिला हुआ है तो मृत्युदंड के लिए उसने राष्ट्रपति से माफ़ी के लिए क्या किया हुआ है, अर्जी लगाई हुई है, तो उस दौरान उस पर यह अस्थायी रोक रहेगी कि उसे फांसी पर नहीं चढ़ाया जाएगा। तो इस तरीके के पांच तरीके के क्षमादान शक्तियां राष्ट्रपति को प्राप्त हैं और इनसे प्रश्न आते हैं, आप इन्हें भी याद रखेंगे। अब राष्ट्रपति की कुछ हम इमरजेंसी पावर को समझने का प्रयास करते हैं। आपातकालीन शक्तियां, राष्ट्रपति की आपातकालीन शक्तियां, राष्ट्रपति की आपातकालीन शक्तियां। देखिए, राष्ट्रपति की आपातकालीन शक्ति जब हम बात करते हैं तो हम यहाँ तीन अनुच्छेदों पर बात करते हैं। सबसे पहले अनुच्छेद 352, फिर अनुच्छेद 356 और फिर 360। तो सबसे पहले हम बात करते हैं अनुच्छेद 352 पर। देखिए, ये लगता क्या कब है? इसके लगने के तीन आधार हैं: युद्ध, बाह्य आक्रमण और सशस्त्र विद्रोह और सशस्त्र विद्रोह, आर्म रिबेलियंस। इन तीनों कंडीशन के आधार पर आर्टिकल 352 लगाया जा सकता है, जिसे कहते हैं राष्ट्रीय आपातकाल। राष्ट्रीय आपातकाल ये जो शब्द है, यहां पर पहले फोर्टी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट से पहले आंतरिक अशांति शब्द लिखा गया था, जिसे बदल के क्या किया गया, सशस्त्र विद्रोह किया गया। अब ये अनुच्छेद 352 लागू कब होगा? जब कैबिनेट लिखित रूप में, कैबिनेट लिखित रूप में, लिखित रूप में राष्ट्रपति को इसके बारे में बताएगा, राष्ट्रपति को इसके लगाने के बारे में कहेगा कि राष्ट्रीय आपातकाल लगाया जाए, कैबिनेट लिखित रूप में देगा। और भारतीय संविधान में कैबिनेट शब्द जो यूज़ किया गया है, उपयोग किया गया है, एक ही बार उपयोग किया गया है और वह उपयोग किया गया है आर्टिकल 352 में कैबिनेट शब्द। बाकी सब जगह मंत्री परिषद शब्द यूज़ किया गया है, मंत्रिमंडल नहीं, यह कैबिनेट मतलब मंत्रिमंडल शब्द यूज़ किया गया है, बाकी सब जगह मंत्री परिषद काउंसिल का उपयोग किया गया है। ठीक, आप देखिए इसमें कुछ छोटी बातें को आप समझें तो पहली बात यह आती है कि जो राष्ट्रीय आपातकाल लिखित रूप से मंत्रिमंडल ने कहा और राष्ट्रपति ने लगाया, इसकी समय सीमा कितनी है? एक माह तक। एक माह तक तो यह लगा रह सकता है। अगर, अगर यह संसद में पास नहीं होता और दोनों सदनों में, दोनों सदनों में इसको क्या होना चलेगा, एक माह के भीतर, एक माह के भीतर इसको क्या होना पड़ेगा, पास होना पड़ेगा। और एक बार पास होने पर कितने दिन के लिए, छह माह के लिए ये लागू हो जाएगा। और ये जो पास करने की प्रक्रिया है, इसको ध्यान रखिएगा कि यहाँ पर जो पास होता है वह कैसे पास होता है, सदन, जो भी सदन है, सदन के बहुमत, सदन के बहुमत, कुल सदस्यों का मतलब 50% और उस दिन प्रेजेंट और वोट करने वालों का दो तिहाई। तो यहाँ पर वो लागू होता है कि सदन का 50% बहुमत होना चाहिए और उपस्थित और मतदान करने वालों का कितना, दो तिहाई। महाभियोग के समय नहीं, महाभियोग के समय कुल सदस्यों का दो तिहाई हमें चाहिए होता है। और इस तरीके से अगर दोनों सदन पास कर देते हैं तो छह माह के लिए क्या होगा, आपातकाल लग जाएगा। और अगर इसको आगे बढ़ाना है छह माह से, तो फिर से इस प्रक्रिया को अपनाना पड़ेगा और दो तिहाई बहुमत से फिर से पास करना पड़ेगा। कितनी अवधि तक बढ़ा सकते हैं, तो आगे बढ़ाते रह सकते हैं, लेकिन हर छः महीने में इन्हें इस प्रक्रिया को पास करना होगा, इन्हें पास कराना होगा। तो ये हुआ आर्टिकल 352 के बारे में बात। अब बात करते हैं आर्टिकल 356। देखिए अनुच्छेद 356 के तहत जो आपातकाल लगता है उसको बोलते हैं हम राष्ट्रपति शासन। राष्ट्रपति शासन। अब देखिए इस आर्टिकल से दो और आर्टिकल संबंधित हैं। एक आर्टिकल है आर्टिकल 355 और एक है आर्टिकल 365, 365। 355 बोलता है कि संघ का ये काम है, केंद्र सरकार का ये काम है कि वो राज्यों को बाह्य आक्रमण से बचाएगा, बाह्य आक्रमण और युद्ध से बचाएगा और देखेगा कि वहाँ संविधान का पालन हो रहा है कि नहीं, संविधान का पालन कराएगा।
और आर्टिकल 365 बोलता है कि संविधान के पालन के लिए वह क्या दे सकता है, राज्यों को निर्देश दे सकता है। और अगर राज्य निर्देश नहीं मानते तो यह माना जाएगा कि संवैधानिक तंत्र क्या हो चुका है, विफल हो चुका है। किसी राज्य में अगर कोई राज्य सरकार केंद्र के द्वारा दिए गए निर्देशों का पालन नहीं करती तो यह माना जाएगा कि वहां का संवैधानिक तंत्र विफल हो चुका है और इस आधार पे आर्टिकल 356 लगाया जा सकता है। और यहाँ आर्टिकल 56 लगाने पर, 356 लगाने पर जो हमारी मंत्री परिषद होती है, राज्य की मंत्री परिषद होती है, राज्य मंत्री परिषद, राज्य मंत्री परिषद भंग हो जाती है। देखिए ये इस कंडीशन में लगाया जा सकता है कि राज्य का संवैधानिक तंत्र विफल हो गया है, अगर दंगे फसाद बहुत ज़्यादा हो रहे हैं, राज्य सरकार उसको रोकने में असफल है, तब यह किया जा सकता है। या कोई भी वहाँ पर कोई भी पार्टियां मिलके या एक सिंगल पार्टी या पार्टियां मिलके भी वहाँ सरकार नहीं बना पा रही, बहुमत का आंकड़ा नहीं प्राप्त कर पा रही हैं, तो फिर वहाँ लगाया सकता है। और अगर केंद्र सरकार के निर्देशों का पालन नहीं करता कोई राज्य सरकार, तब पर भी राष्ट्रपति शासन लगाया जा सकता है आर्टिकल 356 के तहत। और इस कंडीशन में मंत्रिपरिषद क्या होती है, भंग हो जाती है, लेकिन वहाँ की जो विधानसभा है वह भंग नहीं होती, याद रखेंगे, विधानसभा भंग नहीं। मंत्रिपरिषद भंग हो गई लेकिन विधान परिषद भंग नहीं होती। और यह आर्टिकल 355 और 365 से संबंधित रहेगा। कौन सा आर्टिकल? आर्टिकल 356 संबंधित रहता है। ठीक, ये हो गया। और एक बात है आपका कि वित्तीय आपातकाल, तीसरा वित्त कौन सा है? वित्तीय आपातकाल। वित्तीय आपातकाल। देखिए यहां पर एक चीज और है कि ये जो राष्ट्रपति शासन लगता है, इसके लिए एक माह की जगह संसद से दो माह में मंजूरी ली जाती है। दो माह तक लग सकता है, दो माह के अंदर सदन से मंजूरी लेना पड़ता है। और यहाँ पर किसी प्रकार के दो तिहाई बहुमत की जरूरत या फिर किसी प्रकार की जरूरत नहीं होती। यहाँ सामान्य बहुमत, सामान्य बहुमत, सामान्य बहुमत से उस दिन सदन में उपस्थित सदस्यों के बहुमत से ही ये पास कर लिया जाता है। यानी कि राज्य में राष्ट्रपति शासन लगाना है तो केंद्र सरकार की इच्छा है, दोनों सदनों में सामान्य बहुमत से इसको पास करा लेगी। कब? दो महीने के भीतर उसको पास कराना पड़ेगा। और वहाँ पर यह भी कब तक लगा रहेगा? यह भी छः माह तक लगा रहेगा। और छह माह करके दो बार बढ़ा सकते हैं, एक साल से अधिक नहीं लगेगा, एक साल से अधिक नहीं लगाएंगे। अगर एक साल से अधिक लगाना है तो ये देखा जाएगा कि चुनाव आयोग वहाँ कहे कि हाँ वहाँ चुनाव करने जैसी परिस्थितियाँ नहीं है, तभी फिर क्या कर सकते हैं, एक साल से अधिक के लिए राष्ट्रपति शासन वहाँ लगाया जा सकता है। नहीं तो दो बार लगाने के बाद ये परिस्थितियों को देखा जाता है कि क्या वहाँ नया चुनाव कराया जा सकता है, नई सरकार बनाई जा सकती है। ठीक है, तो दो माह के लिए, दो माह में इसको पास कराना होगा, छः माह तक के भी लगता है, और सामान्य बहुमत से इसको पास करा लेते हैं। यहाँ पर किसी भी प्रकार के कुल सदस्यों के बहुमत, उपस्थित और मतदान देने वाले दो तिहाइयों की जरूरत नहीं पड़ती। ठीक, और वित्तीय आपातकाल, वित्तीय आपातकाल के बारे में अनुच्छेद 360 में बात की गई है। ठीक, इसे भी राज्य में राजकीय आपातकाल जो होते हैं, राष्ट्रपति शासन होता है, उसी की तरह से आप समझ सकते हैं। कुछ और आर्टिकल हैं जिनको आपको याद रखना चाहिए, वो है अनुच्छेद 123। यह राष्ट्रपति की अध्यादेश जारी करने का शक्ति है, अध्यादेश जारी करने की शक्ति। और एक आर्टिकल आपको राष्ट्रपति के संबंध में याद रखना चाहिए 143। यह आर्टिकल संबंधित है राष्ट्रपति सुप्रीम कोर्ट से किसी प्रकार की क्या ले सकता है, सलाह ले सकता है। और एक आर्टिकल आप याद रखेंगे 108, जिसमें राष्ट्रपति दोनों सदनों की संयुक्त बैठक बुलाता है, जिसकी अध्यक्षता कौन करता है, लोकसभा का अध्यक्ष करता है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट आर्टिकल हैं जिसको आप क्या करेंगे, याद रखेंगे राष्ट्रपति के संबंध में। और ये हम कुछ मुख्य मुख्य बातें हुई हैं जो हमने राष्ट्रपति के बारे में की है, और इनसे आपको आपके पेपर में मदद मिलेगी। धन्यवाद।